वो मेरे से भी प्रेरणा करते हैं और आशा करते हैं कि मैं वहाँ अपना पहला कदम अगर राजनीति में रखता हूँ और सांसद बनने की सोचता हूँ तो मैं अमेठी को ही रिप्रेजेंट करूँ।
खुशखबरी खुशखबरी खुशखबरी, कांग्रेस को अमेठी में उम्मीदवार मिल गया है। खड़गे साहब, सोनिया गांधी, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी और भी तमाम गांधी और सारे कांग्रेसी मिलकर माथा पच्ची करते रहे, लेकिन अमेठी के लिए एक अदद उम्मीदवार नहीं तलाश पाए। अब तो इन तमाम लोगों को robert vadra का शुक्रगुजार होना चाहिए कि इनकी तलाश खुद इन्होंने ही खत्म कर दी है। वाड्रा जी की अमेठी को लेकर उम्मीदवारी और उन्हीं की जुबानी दावेदारी सुनिए।
वो मेरे से भी प्रेरणा करते हैं और आशा करते हैं कि मैं वहाँ अपना पहला कदम अगर राजनीति में रखता हूँ और सांसद बनने की सोचता हूँ तो मैं अमेठी को ही रिप्रेजेंट करूँ।
पुरानी कहावत है कि घर में छोरा और शहर भर में ढिंढोरा। कांग्रेस अमेठी और वाड्रा की उम्मीदवारी पर कहने वाले कह रहे हैं कि ये कहावत सटीक बैठ रही है। खैर, robert vadra खुद ही ये भी बता रहे हैं कि अमेठी से उनकी दावेदारी क्यों मजबूत है।
निन्यानवे से अपनी जो प्रचार प्रियंका के साथ शुरू किया वो अमेठी में ही था और वो उस समय की तो राजनीति और politics बहुत अलग थी, क्योंकि वहाँ संजय सिंह थे और वहाँ का दहशत फैलाई हुई थी और हम लोग रात भर संवेदनशील एरियाज में होते थे और वहाँ पोस्टर लगाए और बस्ते बांटे और अपने कार्यकर्ता के साथ दिन भर रात भर मेहनत की, उनको हौसला और भरोसा दिलाया कि हम लोग हैं।
जी हां, ऐसे ही थोड़े दावेदारी कर रहे हैं। पत्नी प्रियंका के साथ अमेठी की गलियों में पोस्टर चिपकाया करते थे। ये और बात है कि किसी की नजर में नहीं आए। उम्मीदवारी के लिए और जो भी योग्यताएं चाहिए वो भी इनके पास मौजूद है। खड़गे जी सुनिए वाड्रा जी क्या बता रहे हैं।
के लोग जिनके साथ मैंने काम किया, मेहनत की, वो अभी से अभी भी आ, मेरे घर के बाहर, दफ्तर के बाहर, सोशल मीडिया के द्वारा आ, वो मेरे से मैसेज भेजते हैं। मेरे जन्मदिन पर आ, वो केक काटते हैं और लोगों को कोई कुछ ना कुछ लंगर वगैरह या सेवा करते हैं, क्योंकि उनको पता है वो ही चीज़ मुझे पसंद है, क्योंकि देश भर में लोग देखते हैं कि मैं लोगों के बीच में रहता हूँ और विकलांग लोगों को और अंधे बच्चों के साथ जितनी मेहनत मैं कर सकता हूँ और जो भी चैरिटी में पूरे समय अपना निकालता हूँ और मेरा धार्मिक दौरा होता है।
देखिए, मान गए तो मान गए, नहीं तो खुद वाड्रा जी बता रहे हैं कई पार्टियों से भी ऑफर है, वो तो घर की बात है इसलिए शायद ऑफर स्वीकार नहीं कर रहे हैं, नहीं तो कब की सांसदी वाली कुर्सी पर आसीन हो गए होते।
जो वहाँ की अभी सांसद हैं उनसे वो अमेठी के लोग बहुत परेशान हैं और अमेठी में उनको लगा है कि गलती हुई, क्योंकि उनका मेरे ख्याल से ज़्यादा वहाँ आना जाना नहीं है, वहाँ कुछ प्रगति के बारे में नहीं सोच रहे हैं, बस वो ये देख रहे हैं कि गांधी परिवार के ऊपर कैसे कुछ बेबुनियाद कोई सवाल उठाएं, इल्ज़ाम लगाएं और बस शोर शराबा करें और अपनी पोजीशन का गलत इस्तेमाल करें। तो मैं देखता हूँ कि ज़्यादातर वो उसी में लगी हुई हैं।
robert vadra को अपने सूत्रों से यह भी खबर मिल गई है कि अमेठी की जनता अपनी भूल सुधार करना चाहती है। गांधी परिवार के ही किसी उम्मीदवार को भारी बहुमत से जिताकर संसद भेजना चाहती है।
सुल्तानपुर, जगदीशपुर, वो सारे एरिया में मेहनत से काम किया, लोगों के लिए वहाँ बहुत ही प्रगति हुई। और मैं फिर से कहूँगा कि जब अमेठी के लोगों को लग रहा है कि उन्होंने गलती की कि स्मृति जी को जताया और राहुल को वहाँ से जो भी है कि कोई और कंस्टिट्यूएंसी ढूंढनी पड़ी या जो भी है, पर मुझे लग रहा है कि वो चाहते हैं कि गांधी परिवार का कोई भी सदस्य वापस आए, वहाँ वो भारी बहुमत से जिताएंगे, यहाँ तक कि वो।
खैर, robert vadra जो कहना और करना था वो कर चुके हैं। उम्मीदवारी और दावेदारी की चर्चा अब घर से निकलकर सियासी गलियारों तक जा पहुंची है। ये और बात है कि अमेठी वाली स्मृति ईरानी को अभी वाड्रा की उम्मीदवारी की खबर शायद नहीं लगी है, क्योंकि अभी वो वायनाड के मोर्चे पर डटी हैं।